तेलंगना विरोधिये लोग चुनाव से पहले जन्ता को कुछ छोटे लाब देकार अगले 5 साल तक तेलंगना को लूटने का अधिकार हासिल कर लेते हैं हमें तेलंगना में इस परंपरा को अब उलट कर देना है भाईयो बैनो उसको रोकना है रोकोगे क्या रोकोगे क्या तेलंगना के भाईयों मुझ पर पात साल भरोसा करो ज्यादा ने कह रहा हूं पात साल भरोसा करो इन्होंने जीतना लूटा है ना मैं आपके चर्णों में लाकर करके रख दूंगा आज भी कॉंग्रेस और ब्यारेस तेलंगना के लोगों से विश्वास गात कर रही है कई राज्यों में कॉंग्रेस चुनाव से पहले ऐसे इक बड़े वाद्य किये और अब उन्हें पूरा करने के लिए 15 अलग अलग सर्त रखी रही है पहलो तो बोल देते ऐसा करेंगे फिर कहते ऐसा होगा तो करेंगे ऐसा होगा तो नहीं करेंगे ये करेगा तो नहीं करेंगे उधर वाला होगा तो क्यों भाई जनता को मुरग बना रहे हो यहां बियारेस ने भी बेरोजगार युवाओं को बत्ता तेरे का जुठा वाइदा किया कॉंगरेस और बियारेस का रविया बिल्कुल एक समान है चुनाओ से पहले आस्मानी वादे करो और चुनाओ के बाद सारे वादे भूल कर अपने तीजोरी बरो दाक कुटुम्ब सब्यूलारा बीजेपी का टैक रकॉर्ड अपने वाइदे पूरे करने का है पिछले कुछ महिनों से आप सब देख रहे हैं कि केंद्र सरकाल लाखो युवाओं को नोकरी देने के लिए रोजगार मेले का योजन कर रही है इसकी गोजना पिछली साल हुई थी इस मेले के जरिये बेश के हर कौने में लाखो युवाओं को सरकारी नोकरी के नियुक्ति पत्र पब्लिक नियुक्ति पत्र देने का काम हमने किया है तेलंगना गिवाओं को भी इसके जरिये हज्जारों तेलंगना गिवाओं को आज भारत सरकार में हमने काम दिया है यहां के युवाओं ये देख रहे हैं कि पूरी प्रक्या बिना रुकावाट और पारदर्सिक से तरीके से हुई है तेलंगना मेंसे एक भी सिकायत नहीं आई कि नोक्री मिली लेकिन किसी को मोदी को पैसा पहुंचाना पड़ा ऐसी एक घटना नहीं आई है इसलिए ब्रजना मेंसे लाइए बियार आस के युवाओं पिरोधि रवख ये और इसकी सरकार को यहां के आफू पर वार जवाब देने का मन बना चुक है मेरी बात सही है ना मेरी बात सही है ना मेरि आफसी कर लिया है ना जाईगा ना के औहाना है कि मैं तेलंगना कि ऊओसे भी कवहूंगा कि हमारे युआउं को निराष होने के जरूत नहीं है मेरे कि यह मोदी की कि रहनती है आपको निराष होने की जरूत नहीं है बहुत पास सरकार आते ही बियारेस के पापों को मैं एक-एक खोल करके रख दूँगा कि उनकी सारी बुराईयों को निकाल करके रहूंगा और अभ्यान के तोर पर करके रहूंगा क्योंकि मैंने अपने आखों से देख रहा हूं